नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है 26 अक्टूबर 2021 के Current Affairs में। तो चलिए शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन है, भारतीय नौसेना के कमांडर सम्मेलन 2021 नेवल कमांडर कॉन्फ्रेंस 2021 का दूसरा संस्करण आयोजित कहाँ हुआ है? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, नई दिल्ली में। जो भारतीय नौसेना के कमांडर सम्मेलन 2021 का जो आयोजन है वो किया गया है। यहाँ पर ये चलेगा कब से कब तक? 18 से 22 अक्टूबर तक यहाँ पर ये नई दिल्ली में आयोजित किया जाएगा। इस सम्मेलन में नौसेना कमांडर सैन्य रणनीतिक स्तर पर महत्वपूर्ण समुद्री मुद्दों पर चर्चा करते हैं। साथ ही यह वरिष्ठ सरकार अधिकारियों के साथ भी बातचीत करने के लिए एक मंच भी यहाँ पर प्रदान करते हैं। भारतीय नौसेना, इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है और नौसेना दिवस 4 दिसंबर को मनाते हैं। नौसेना अध्यक्ष जो हैं ये है एडमिरल करमवीर सिंह। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र दिवस 2021, यूनाइटेड नेशंस डे 2021 ये कब मनाया जाएगा? तो ये 24 अक्टूबर को यहाँ पर मनाया जाएगा। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद दुनिया के बेहतर प्रदर्शन के लिए, शांति बनाए रखने के लिए, इसके अलावा यहाँ पर सद्भावना कायम करने के लिए एक संगठन बनाया गया था जो कि है संयुक्त राष्ट्र। और इस तरह 24 अक्टूबर को प्रतिवर्ष संयुक्त राष्ट्र दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। ये इसकी थीम क्या है? इसकी थीम है building back together for peace and prosperity. United Nations, इसकी स्थापना 24 अक्टूबर 1949 45 को हुई थी। इसका मुख्यालय न्यूयॉर्क में स्थित है। इसके सदस्य कंट्री हैं 145, 193 और इसके जो अध्यक्ष हैं ये हैं एंटोनियो गुतरेस। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाएगा। भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म सम्मेलन IFFI का बावनवा जो संस्करण है ये किस राज्य में आयोजित किया गया? ये गोवा के अंदर इसका आयोजन किया गया। भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का बावनवा संस्करण गोवा में आयोजित किया जाएगा। यह महोत्सव 20 से 28 नवंबर तक चलेगा और केंद्रीय सूचना एवं प्रसारण मंत्री अनुराग ठाकुर भी इसकी घोषणा कर चुके हैं। और इक्यावनवा जो IFFI film महोत्सव 2020 है वो भी कहाँ पर आयोजित किया गया था? वो भी गोवा में ही आयोजित किया गया था। International film festival of India, इसकी स्थापना 24 जनवरी 1952 में हुई थी। इसका मुख्यालय गोवा में हुआ था। अगला क्वेश्चन है, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की लेटेस्ट रिपोर्ट में कौन से दो इस सूची में सूची से बाहर कर दिए गए हैं? एक तो मॉरिशस है और एक है यहाँ पर बोत्सवाना। इसमें पाकिस्तान तो अभी है ही इसके अंदर, तो ऑप्शन नंबर क्या होगा? सी आपका करेक्ट है। देखिए जो आ, यहाँ पर फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स जो है यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर ये एक नई सूची जो है यहाँ पर पाकिस्तान के करीबी तुर्की सहित तीन देशों को शामिल किया गया है। इसमें टर्की जो है यहाँ पर, इसके अलावा जॉर्डन है और माली है। इनमें दो को हटाया गया है जो कि मैंने अभी हमने यहाँ पर इसके लिए बात की है। ये किसके रिगार्डिंग, ये मनी लॉन्ड्रिंग के रिगार्डिंग, आतंकवाद के रिगार्डिंग जो है ये कंट्रीज को अपनी दो लिस्टों में शामिल करता है। एफ ए टी एफ जो है यहाँ पर इसकी स्थापना 1989 के अंदर की गई थी। इसका मुख्यालय पेरिस में है। इसके अध्यक्ष हैं मार्कस प्लेयर और इसके सदस्य देश हैं यहाँ पर 39, 37 प्लस 2 हैं क्योंकि दो ऑब्जर्वर कंट्री भी देखने को मिलेंगे। अगला क्वेश्चन है, छप्पनवा राष्ट्रीय cross entry championship country championship 2022 की मेजबानी कौन सा राज्य करेगा? इसका राज्य करेगा नागालैंड। सी आपका करेक्ट है। नागालैंड की स्थापना 1 दिसंबर उन्नीस सौ तिरसठ को ये, इसकी राजधानी है कोहिमा। नागालैंड के मुख्यमंत्री हैं Neiphiu Rio, National Democratic Progressive Party. Nagaland के मुख्य न्यायाधीश हैं सुधांशु धुलिया। अभ्यास टारगेट व्हीकल का सफल परीक्षण किसने किया? ये डीआरडीओ के द्वारा किया गया है। भारत ने ओडिशा के चांदीपुर में एकीकृत परीक्षण रेंज आईटीआर, इससे देश के देश में विकसित हुई high speed expendable real real target H E A T अभ्यास का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है एवरीवन। इस यान का इस्तेमाल अनेक मिसाइल प्रणालियों का मूल्यांकन करने के लिए हवाई लक्ष्य को तैयार कर लिया जाता है, लिया जा सकता है एवरीवन। इसे डीआरडीओ के वैमानिकी विकास प्रतिष्ठान एडीई बेंगलुरु द्वारा तैयार और विकसित किया गया है। The stars in mark my country my sky, the stars in my sky those who brighten my film journey, ये जो बुक है ये बुक लिखी है दिव्या दत्ता ने। भारतीय खेल प्राधिकरण ने टारगेट ओलंपिक पोडियम स्कीम के नए मुख्य कार्यकारी अधिकारी सीईओ किसे नियुक्त किया है? तो ये किया है पीके गर्ग को। भारतीय खेल प्राधिकरण स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने मिशन ओलंपिक सेल की बैठक में कोमोडोर पीके गर्ग को target Olympic target Olympic podium scheme जो है इसका नया मुख्य कार्यकारी अधिकारी नियुक्त किया है। मोबाइल निर्माता कंपनी है रियलमी, इसने भारत में अपना नया ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया है? तो के एल राहुल को बनाया है। के एल राहुल एक क्रिकेटर हैं। भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव I F F I में Satyajit Ray life time achievement award से 2021 से किसे सम्मानित किया जाएगा? तो मार्टिन स्कॉर्सेस और यहाँ पर स्तेवन सजाबो को यहाँ पर सम्मानित किया जाएगा।
हॉलीवुड के दिग्गज मार्टिन स्कॉर्सेस और यहाँ पर मशहूर हंगेरियन फिल्म निर्माता स्तेवन साजोबो को इस साल भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में Satyajit Ray life time achievement award 2021 से सम्मानित किया जाएगा। सत्यजीत रे इन्हें 1992 में Oscar life time achievement award भी दिया गया था। Thank you everyone, ये था आज का हमारा वीडियो। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। Thank you guys, bye.